Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं बजाज फाइनेंस स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं दोस्तों, बात करते हैं आज के 15 मिनट्स चार्ट की। देखिए, जैसे ही स्टॉक ओपन हुआ यहाँ पर आज के दिन तेज़ी स्टॉक में देखने को मिल रही है। 5875 पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है। देखिए, थ्री आवर चार्ट पर अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर भी जल्द ही एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है। 5933 का ये रेजिस्टेंस लेवल है। जैसे ही स्टॉक इसको ब्रेक करेगा दोस्तों, यहाँ पर एक शानदार ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है। तो अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो 5933 का जो ये रेजिस्टेंस लेवल है इसके ऊपर ऊपर फ्रेश बाइंग करके चल सकते हैं। अब देखिए, बात करते हैं टारगेट्स की। तो अगर यही तेज़ी बरकरार रहती है तो आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में ही सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का टारगेट स्टॉक अचीव कर सकता है। तो ऊपर की तरफ छः हज़ार रुपये का टारगेट लेकर चल सकते हैं। सपोर्ट्स की बात करें तो देखिए यहाँ पर दोस्तों 5800 का एक सपोर्ट भी आपको लेकर चलना पड़ेगा, क्योंकि गिरावट भी हो सकती है। तो आपको सपोर्ट्स का ध्यान रखना है। 5800 का सपोर्ट लेकर चलें। अगर फिर से गिरावट आती है और ये सपोर्ट टूटता है तो देखिए और निचले लेवल स्टॉक दिखा सकता है। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। देखिए, अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं, डेफिनेटली बाइंग का एक शानदार मौका है। लेकिन आप अगर एक स्विंग ट्रेडर हैं या फिर शॉर्ट टाइम फ्रेम के लिए ट्रेड करना पसंद करते हैं और एक सही मौका ढूंढ रहे हैं दोस्तों, तो देखिए 5933 के ऊपर ऊपर बाइंग करके चलें। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।